पिछले वीडियो में हमने ऊ की मात्रा को पढ़ना सीखा। अब हम ऊ की मात्रा को लिखना सीखेंगे। तो देखिए, ऊ की मात्रा को लिखकर किस तरह से हम शब्द बनाते हैं। जैसे ख, उ की मात्रा श। जब हम इनको मिलाकर लिखेंगे तो हमारा शब्द बनेगा खुश। प, श, उ की मात्रा पशु। ग, उ की मात्रा ण, गुण। क, छ, उ की मात्रा आ, कछुआ। जा, म, उ की मात्रा न, जामुन। ग, उ की मात्रा ज, रा, त, गुजरात। स, ब, उ की मात्रा न, साबुन। ब, उ की मात्रा ढ़ी या, बुढ़िया। ग, उ की मात्रा ला, ब, गुलाब। ध, न, उ की मात्रा श, धनुष। क, उ की मात्रा मा, र, कुमार। त, उ की मात्रा ल, सी, तुलसी। म, ध, उ की मात्रा र, मधुर। य, म, उ की मात्रा न, यमुना। ब, उ की मात्रा खा, र, बुखार। उसके बाद हम श्रुत लेखन लिखेंगे। श्रुत लेखन अर्थात शब्दों को ध्यान से सुनना और फिर लिखना। इसके लिए आप अपने पेरेंट्स की या एल्डर्स की सहायता लीजिए। उनको बोलिए कि वो शब्द आपको प्रोनाउंस करेंगे या उच्चारण करके बोलेंगे, आप उनको सुनेंगे और लिखेंगे। किस तरह से? पुल, खुश, चूहिया, सुमन, कुर्सी, कुतर, जुराब, सुन, बुलबुल, मुकुट, सुराही और कुसुम। तो इन शब्दों को इसी तरह से सिर्फ उच्चारण करके आपको लिखना है। किसी भी मात्रा की कोई हिंट नहीं दी जाती है, आपको ध्यान से सुनना है और स्वयं ही लिखना है। उसके बाद लिखेंगे सुलेख अर्थात सुंदर शब्दों को लिखना या सुंदर हैंडराइटिंग लिखना। सुनील सुबह हुई, साबुन लगाकर नहा, यमुना का पानी पी, फुलवारी महक गई, गुलाब खिल गया, बुलबुल चहक उठी, मधुर गीत गुनगुना, बुरा मत सुन, चुनमुन गुमसुम मत रहे, खुश रहे। तो इस तरह से आपको सुलेख लिखनी है। आज मैंने आपको ऊ की मात्रा को पढ़ना और लिखना समझाया। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।